Hello everyone, welcome to my YouTube channel walk with me. तो फ्रेंड्स, आज अपन भारतीय संविधान के प्रमुख प्रावधान, मूल अधिकार और नीति निर्देशक तत्वों से संबंधित जितने भी फैक्ट्स हैं और जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको देखने वाले हैं। तो चलिए एक एक करके अपन शुरुआत करते हैं। आगे बढ़ते हैं अपन भारतीय संविधान की प्रस्तावना। देखिए, प्रस्तावना अपने को याद होनी चाहिए क्योंकि प्रस्तावना से रिलेटेड क्वेश्चन हर बार एग्जाम्स के अंदर पूछे गए हैं। तो प्रस्तावना याद होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसकी लैंग्वेज ऐसी है कि इसमें से क्वेश्चन पुटअप हुए हैं। देखिए, प्रस्तावना क्या है। हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, विचार अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म एवं उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा एवं अवसर की समानता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता एवं अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज दिनांक 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास ईस्वी को तिथि मार्गशीर्ष शुक्ल सप्तमी संवत 2006 विक्रमी द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित एवं आत्मार्पित करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं बहुत बार कि भारतीय संविधान को कब अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित किया गया। तो आंसर होता है उसमें 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास और अगर तिथि पूछी जाती है तो मार्गशीर्ष शुक्ल सप्तमी संवत 2006 विक्रमी आंसर होता है इसके अंदर। चलिए आगे बढ़ते हैं अपन। इसके कुछ बिंदु है, देखिए। देखिए, संविधान की प्रस्तावनाओं को संविधान की आत्मा माना जाता है। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने प्रस्तावना को संविधान की आत्मा कहा जाता है, कहा था। देखिए, क्वेश्चन पूछा जाता है कि संविधान की प्रस्तावना को संविधान की आत्मा किसने कहा था, तो उत्तर होता है पंडित जवाहरलाल नेहरू। प्रस्तावना से संविधान के उद्देश्यों, आदर्शों, सिद्धांतों एवं भावनाओं की अभिव्यक्ति होती है। नेक्स्ट है, प्रस्तावना के अनुसार संविधान को भारत की जनता ने स्वीकृत किया, अंगीकृत किया। नेक्स्ट है, बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ के द्वारा संविधान की प्रस्तावना में संशोधन करके निम्न तीन शब्द जोड़े गए, समाजवादी, पंथ निरपेक्षता और अखंडता। दोस्तों, संविधान की मूल प्रस्तावना में ये तीन शब्द नहीं थे, इसलिए संशोधन करके बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा प्रस्तावना में ये तीन शब्द जोड़े गए, समाजवादी, पंथ निरपेक्षता और अखंडता। मूल प्रस्तावनाओं में इनका उल्लेख नहीं था, बाद में इनको संशोधन के द्वारा जोड़ा गया। चलिए आगे चलते हैं अपन। भारतीय संविधान के प्रमुख अनुच्छेद कौन-कौन से हैं? देखिए, संविधान का भाग फर्स्ट संघ एवं उसका राज्य क्षेत्र का वर्णन है, जो कि अनुच्छेद एक से लेकर चार तक है। भाग फर्स्ट के अंदर, भाग फर्स्ट के अंदर अनुच्छेद एक से लेकर चार तक है। संघ एवं उसके राज्य क्षेत्र का वर्णन मिलता है इसके अंतर्गत। अनुच्छेद एक में इंडिया अर्थात भारत राज्यों का संघ होगा। अनुच्छेद तीन में देखिए, संसद अपने साधारण बहुमत से नए राज्यों का गठन कर सकती है तथा पुराने राज्यों के नाम, सीमाओं एवं क्षेत्रों में परिवर्तन भी कर सकती है अनुच्छेद तीन के अंतर्गत। आगे देखिए, संविधान का भाग दो अनुच्छेद पाँच से लेकर ग्यारह तक है, जिसके अंदर नागरिकता के प्रावधान किए गए हैं। संविधान के भाग दो में अनुच्छेद पाँच से लेकर ग्यारह तक नागरिकता के प्रावधान किए गए हैं। नागरिकता प्रदान करने का कार्य भारत सरकार के गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट देखते हैं, संविधान का भाग तीन मूल अधिकार। मूल अधिकारों का वर्णन संविधान के भाग तीन में किया गया है। देखिए, संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक मूल अधिकारों के प्रावधान किए गए। अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक मूल अधिकारों के वर्णन किए गए हैं। आगे देखते हैं, संविधान में मूल रूप से नागरिकों को सात मूल अधिकार दिए गए थे, परंतु वर्तमान में छह मूल अधिकार प्राप्त है, क्योंकि इनमें से एक संपत्ति के मूल अधिकार को समाप्त कर दिया गया चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा। मूल रूप से संविधान में सात मूल अधिकार थे, लेकिन संपत्ति के मूल अधिकार को समाप्त कर दिया गया चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। अब वर्तमान में छह मूल अधिकार प्राप्त है। आगे देखते हैं, संविधान के मूल अधिकारों की रक्षा करने की शक्ति न्यायपालिका अर्थात सर्वोच्च एवं उच्च न्यायालय को दी गई है। नेक्स्ट है, संविधान में दिए गए छह मूल अधिकार अपन विस्तार से देखेंगे आगे। चलिए देखते हैं अपन।
पहला है समानता का मूल अधिकार। अनुच्छेद 14 से लेकर 18 तक समानता के मूल अधिकारों का वर्णन किया गया है। देखिए अनुच्छेद 14, विधि या कानून के समक्ष समानता। प्रत्येक भारतीय नागरिक को विधि या कानून के समक्ष समान समझा जाएगा। अनुच्छेद 15, धर्म, जाति, लिंग, जन्म स्थान एवं मूल वंश के आधार पर भेदभाव का निषेध किया गया है। प्रत्येक व्यक्ति को समान दृष्टि से देखा जाएगा। अनुच्छेद 16, लोक नियोजन में अवसर की समानता। प्रत्येक व्यक्ति को लोक नियोजन में अवसर उपलब्ध करवाया जाएगा। उस अवसर का लाभ वह अपनी योग्यता के अनुसार उठा पाएगा। नेक्स्ट है अनुच्छेद 17, अस्पृश्यता का अंत। अनुच्छेद 17 में किया गया। The most important question of RPSC. RPSC ने लगभग सारे एग्जाम्स में यह क्वेश्चन पूछा है। अनुच्छेद 17 किससे संबंधित है? तो अस्पृश्यता का अंत या अस्पृश्यता के निषेध से संबंधित है। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट है अनुच्छेद 18, उपाधियों का अंत अनुच्छेद 18 में किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं अपन स्वतंत्रता का मूल अधिकार। अनुच्छेद 19 से लेकर 22 तक स्वतंत्रता के मूल अधिकारों का वर्णन किया गया है। देखिए अनुच्छेद 19, विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, भाषण एवं प्रेस की स्वतंत्रता। प्रत्येक व्यक्ति को अपने विचार अभिव्यक्ति करने की स्वतंत्रता है, लेकिन उन विचारों से किसी को हानि न पहुंचे, बस यही बात है इसके अंतर्गत। नेक्स्ट है अनुच्छेद 20, अपराध के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। प्रत्येक व्यक्ति को अपना दोष मुक्त करने, दोष से के सिद्धि के संबंध में अपना संरक्षण करने, अपना वकील करने की स्वतंत्रता है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 21, जिसमें प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार है। प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता यानी जीवन का अधिकार भी कहा जाता है इसको। अनुच्छेद 21 को जीवन का अधिकार भी कहा जाता है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 21 ए या अनुच्छेद 21 क, शिक्षा का मूल अधिकार। छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा 6 से 14 वर्ष के बालकों के लिए प्रारंभिक शिक्षा का यह मूल अधिकार बनाया गया है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि शिक्षा के मूल अधिकार से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है, तो उत्तर होता है अनुच्छेद 21 ए। नेक्स्ट है अनुच्छेद 22, कुछ दशाओं में गिरफ्तारी व निषेध नजरबंदी से संरक्षण।
ये अनुच्छेद 22 से संबंधित है और ये जो प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का या जीवन का जो अधिकार है, ये अनुच्छेद 21 है दोस्तों। आप इसमें संशोधन कर लीजिए, अनुच्छेद 21 है, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार या जीवन का अधिकार अनुच्छेद 21 से संबंधित है। चलिए, तो ये हो गए स्वतंत्रता के मूल अधिकार अनुच्छेद 19 से लेकर 22 तक। नेक्स्ट देखते हैं अपन तीसरा, शोषण के विरुद्ध मूल अधिकार, अनुच्छेद 23 और 24 दो प्रावधान किए गए शोषण के विरुद्ध मूल अधिकार के अंतर्गत। देखिए अनुच्छेद 23 में मानव के दुर्व्यापार एवं बलात् श्रम का प्रतिषेध, यानी किसी को भी प्रेशरफुली काम नहीं करवाया जा सकता। मानव के दुर्व्यापार यानी बलात् जोर जबरदस्ती से श्रम करवाना, करवाने पर प्रतिबंध लगाया गया है अनुच्छेद 23 के अंतर्गत। नेक्स्ट है अनुच्छेद 24 जो कि बाल श्रम से संबंधित है। बाल श्रम का प्रतिषेध अर्थात 6 से 14 वर्ष के बालकों को कारखानों आदि में भारी काम का निषेध है, यानी 6 से 14 वर्ष के बालकों को कारखानों में काम, काम करने पर प्रतिबंध लगाया गया है। तो ये दो प्रावधान थे शोषण के विरुद्ध मूल अधिकार के अंतर्गत। नेक्स्ट देखते हैं अपन चौथा, धार्मिक स्वतंत्रता का मूल अधिकार, अनुच्छेद 25 से लेकर 28 तक धार्मिक स्वतंत्रता के मूल अधिकारों का वर्णन किया गया है संविधान के अंतर्गत। तो देखिए अपन देखते हैं अनुच्छेद 25। अनुच्छेद 25 में अंतःकरण की धर्म को अबाध रूप से मानने, आचरण करने एवं प्रचार करने की स्वतंत्रता अनुच्छेद 25 के अंतर्गत दी गई है। यानी अपने अनुसार धर्म को मानने और उसका आचरण करने, उसके धर्म के अनुसार और प्रचार प्रसार करने की स्वतंत्रता अनुच्छेद 25 में दी गई है। अनुच्छेद 26 धार्मिक कार्यों का प्रबंध करने की स्वतंत्रता अनुच्छेद 26 के अंतर्गत। नेक्स्ट है अनुच्छेद 27 किसी भी धर्म की अभिवृद्धि के लिए किए गए खर्च में करों के संदाय की स्वतंत्रता, यानी धार्मिक मामलों में जो राशि होती है उस पर करों से मुक्त की गई है उसको। नेक्स्ट है अनुच्छेद 28 सरकारी शिक्षण संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा देने का निषेध किया गया है। धार्मिक शिक्षा सरकारी शिक्षण संस्थानों में नहीं दी जा सकती। नेक्स्ट देखते हैं मूल अधिकार पांचवा, संस्कृति एवं शिक्षा का मूल अधिकार अनुच्छेद 19 से 30 तक। देखिए अनुच्छेद 29 के अंतर्गत नागरिकों के प्रत्येक वर्ग को अपनी भाषा, लिपि व संस्कृति को सुरक्षित रखने का अधिकार। नेक्स्ट है अनुच्छेद 30 अल्पसंख्यक वर्गों का अपने शिक्षण संस्थाएँ खोलने एवं उनका प्रशासन करने का अधिकार अनुच्छेद 30 के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट देखते हैं अपन संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद 32 बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट है, क्योंकि सभी मूल अधिकारों की रक्षा संवैधानिक उपचारों का अधिकार के द्वारा की जाती है। तो देखते हैं अपन इसके अंदर जो मुख्य बिंदु है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इस मूल अधिकार को संविधान की आत्मा या पूंजी कहा। मूल अधिकारों की रक्षा करने का अधिकार है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, यानी बाकी सभी पाँचों जो मूल अधिकार है उनकी रक्षा संवैधानिक उपचारों के अधिकार के अंतर्गत की जाती है। नेक्स्ट है, इस मूल अधिकार के अंतर्गत यदि नागरिकों के अधिकारों का हनन किया जाता है तो वह अपने अधिकारों की रक्षा के लिए सर्वोच्च या उच्च न्यायालय में जा सकते हैं। इन दोनों ही न्यायालयों को मूल अधिकारों की रक्षा प्रदान करने के लिए निम्नलिखित पाँच प्रकार की रिटें या लेख जारी करने की शक्ति प्राप्त है। अब ये रिटें और लेख क्या है, नेक्स्ट देखते हैं अपन। सर्वोच्च या उच्च न्यायालय द्वारा पाँच प्रकार या पाँच प्रकार की रिटें या लेख जारी करने की शक्ति है, वो कौन कौन सी है देखो। पहला, बंदी प्रत्यक्षीकरण, यह व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए जारी की जाती है। पुलिस के द्वारा गिरफ्तार व्यक्ति को 24 घंटे के भीतर न्यायालय में प्रस्तुत नहीं करने पर यह रिट दायर की जा सकती है। नेक्स्ट है परमादेश, संबंधित अधिकारियों के द्वारा मूल अधिकारों की रक्षा नहीं करने पर उच्च न्यायालय उन्हें जो आदेश देता है, इसके लिए परमादेश रिट जारी की जाती है। नेक्स्ट देखते हैं अपन थर्ड नंबर की जो रिट है, देखिए थर्ड नंबर की रिट है प्रतिषेध। मूल अधिकारों के हनन से संबंधित किसी भी कार्यवाही को रुकवाने के लिए प्रतिषेध याचिका दायर की जाती है। नेक्स्ट है चौथा उत्प्रेषण, मूल अधिकारों से संबंधित मामले को निचली अदालत से उच्च न्यायालय में मंगवाने के लिए उत्प्रेषण याचिका दायर की जाती है। लास्ट है अधिकार पृच्छा, यह व्यक्तिगत रूप से उस अधिकारी के विरुद्ध दायर की जाती है जो अपने पद का दुरुपयोग करके मूल अधिकारों का हनन करता है। तो ये पाँच प्रकार की रिटें सर्वोच्च न्यायालय द्वारा जारी की जाती है। नेक्स्ट देखते हैं अपन महत्वपूर्ण जो तथ्य है इनसे रिलेटेड, वो देखिए संपत्ति का मूल अधिकार अनुच्छेद इकतीस के अंतर्गत था। इसे चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के द्वारा समाप्त करके अनुच्छेद 300 ए में संपत्ति का कानूनी अधिकार बना दिया गया है। जो संपत्ति का मूल अधिकार था अनुच्छेद इकतीस में, उसको समाप्त करके वर्तमान में 300 ए में संपत्ति का कानूनी अधिकार बना दिया गया है। इसको समाप्त किया गया था चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा। नेक्स्ट है, अनुच्छेद 20 व 21 में दिए गए मूल अधिकार किसी भी परिस्थिति में निलंबित नहीं किए जा सकते, जबकि अन्य मूल अधिकारों को राष्ट्रपति द्वारा आपातकालीन परिस्थितियों में निलंबित किया जा सकता है। तो दोस्तों, जब भी राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा करता है तो ये सभी मूल अधिकार समाप्त हो जाते हैं, सिवाय दो मूल अधिकारों के। बीसवा, अपराध की दोष सिद्धि के विषय में संरक्षण, यानी प्रत्येक व्यक्ति को अगर गिरफ्तार किया गया है तो वह अपने अपराध की दोष सिद्धि के विषय में संरक्षण कर सकता है, जो कि अनुच्छेद 20 में है। और अनुच्छेद 21 के अंतर्गत प्राण एवं देह स्वतंत्रता, जो कि प्रत्येक व्यक्ति को आपातकाल में भी दिए जाते हैं, बाकी शेष सारे मूल अधिकार आपातकाल में निलंबित किए जा सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं अपन, अनुच्छेद 19 में दिया गया मूल अधिकार या स्वतंत्रता राष्ट्रीय आपात लागू होते ही तुरंत प्रभाव से स्वतः निलंबित हो जाता है। चूँकि इस 19 में दिया गया है विचार, अभिव्यक्ति या भाषण या प्रेस की स्वतंत्रता, जो कि आपातकाल लगते स्वतः तुरंत प्रभाव से निलंबित हो जाता है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 15, 16, 19, 29, 30 में दिए गए मूल अधिकार केवल भारत के नागरिकों को प्राप्त होते हैं, विदेशियों को नहीं, जबकि अन्य मूल अधिकार भारतीय नागरिकों के साथ विदेशियों को भी प्राप्त होते हैं। इसका मतलब ये है कि अनुच्छेद 15, 16, 19, 29, 30 केवल भारतीयों के लिए है, विदेशियों के लिए नहीं है। बाकी जो अधिकार, मूल अधिकार है वो विदेशियों पर भी लागू होते हैं। चलिए अब अपन देख लेते हैं भारत के नीति निर्देशक तत्व अनुच्छेद 36 से लेकर इक्यावन तक, जिनका वर्णन भाग चार में किया गया है। मूल अधिकारों का वर्णन भाग तीन में और नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन भाग चार में अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक किए गए हैं। तो देख लेते हैं अपन संविधान के भाग चार में अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक नीति निर्देशक तत्वों के प्रावधान किए गए हैं। नेक्स्ट है, नीति निर्देशक तत्व संविधान में किए गए ऐसे प्रावधान हैं जो सरकार को लोक कल्याणकारी नीतियां बनाने का निर्देश देते हैं। नेक्स्ट है, नीति निर्देशक तत्व लोक कल्याणकारी एवं समाजवादी राज्य की स्थापना करते हैं। आगे देखते हैं, नीति निर्देशक तत्व सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक क्षेत्र में लोकतंत्र की स्थापना करते हैं। नेक्स्ट है, नीति निर्देशक तत्वों को लागू करने के पीछे जनता की नैतिक शक्ति कार्य करती है, कानूनी बाध्यता नहीं है। संविधान में दिए गए प्रमुख नीति निर्देशक तत्व इस प्रकार है। देखिए दोस्तों, नीति निर्देशक तत्वों को मानने के लिए कोई कानूनी बाध्यता नहीं है, यह इनको न्यायालय में भी चैलेंज नहीं किया जा सकता।
देखिए, जो नीति निर्देशक तत्वों में जो प्रावधान किए गए थे वो 36 से लेकर इक्यावन तक कौन कौन से प्रावधान रहे हैं। देखिए, अनुच्छेद 36 नीति निर्देशक तत्व की परिभाषा अनुच्छेद 36 के अंतर्गत की गई है। नेक्स्ट है अनुच्छेद सैंतीस, नीति निर्देशक तत्वों को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती, अर्थात यह वाद योग्य नहीं है, जो मैंने बता दिया आप लोगों को पहले ही। अनुच्छेद 38, राज्य लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए समाज में व्यवस्था बनाएगा, यानी लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करेगा। अनुच्छेद उनतालीस, समान कार्य के लिए समान वेतन का प्रावधान, प्रत्येक व्यक्ति को अगर वह समान कार्य करता है तो समान वेतन का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद उनतालीस ए, समान न्याय एवं निःशुल्क कानूनी सहायता, प्रत्येक व्यक्ति को समान न्याय एवं निःशुल्क कानूनी सहायता उपलब्ध करवाई गई है अनुच्छेद उनतालीस ए के अंतर्गत। नेक्स्ट देखते हैं अनुच्छेद 40, ग्राम पंचायतों के गठन का प्रावधान अनुच्छेद 40 में किया गया है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 41, कुछ दशाओं में काम, शिक्षा व लोक सहायता पाने का अधिकार, प्रत्येक व्यक्ति को कुछ दशाओं में काम यानी रोजगार उपलब्ध करवाने, शिक्षा या लोक सहायता प्राप्त करने का अधिकार दिया गया है अनुच्छेद 41 में। नेक्स्ट है अनुच्छेद 42, काम की न्याय संगत एवं मानवोचित दशा तथा प्रसूति सहायता का प्रावधान अनुच्छेद 42 में किया गया है। बहुत महत्वपूर्ण दोस्तों, काम की न्याय संगत यानी प्रत्येक व्यक्ति को काम की ऐसी दशा उपलब्ध करवाई जाए जिसमें वह काम कर सके, ऐसा नहीं हो कि उसको प्रताड़ित करके काम करवाया जाए। नेक्स्ट है प्रसूति सहायता, जो भी इस संविधान के अंतर्गत बयालीसवें अनुच्छेद में दिया गया है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 46, कामगारों के लिए न्यूनतम निर्वाह मजदूरी का प्रावधान, यानी प्रत्येक व्यक्ति को न्यूनतम निर्वाह मजदूरी का प्रावधान अनुच्छेद 46 के अंतर्गत किया गया है। नेक्स्ट है उद्योगों के प्रबंध में कामगारों की भागीदारी, सॉरी दोस्तों यहाँ पर अनुच्छेद 45 है, कामगारों के लिए न्यूनतम निर्वाह मजदूरी, और अनुच्छेद 46 में है उद्योगों के प्रबंध में कामगारों की भागीदारी। नेक्स्ट है अनुच्छेद 44, समान नागरिक सहायता का संहिता का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 45, बालकों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद 46, अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों एवं अन्य दुर्बल वर्गों की शिक्षा तथा अर्थ संबंधी हितों की अभिवृद्धि के लिए अनुच्छेद 46 में वर्णन किया गया है। अनुच्छेद 47 है, पोषण स्तर एवं राष्ट्रीय जीवन स्तर को ऊंचा करने तथा लोक स्वास्थ्य में सुधार करने का राज्य का कर्तव्य अनुच्छेद 47 में दर्ज किया गया है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 48, कृषि एवं पशुपालन का संगठन करना, यानी कृषि एवं पशुपालन से संबंधित प्रावधान अनुच्छेद 48 में दिए गए हैं। नेक्स्ट देखते हैं अनुच्छेद 48 ए, पर्यावरण का संरक्षण एवं संवर्धन तथा वन्य एवं वन्य जीवों की सुरक्षा, यानी पर्यावरण का संरक्षण करने तथा वन तथा वन्य जीवों की सुरक्षा करने का प्रावधान अनुच्छेद 48 ए में दिया गया है। नेक्स्ट है अनुच्छेद उनचास, राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों, स्थानों तथा वस्तुओं का संरक्षण करना, यानी सुरक्षा प्रदान करना, राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों को सुरक्षा प्रदान करना। नेक्स्ट है अनुच्छेद 50, न्यायपालिका का कार्यपालिक न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक्करण, यानी इनको अलग-अलग शक्तियों का बंटवारा किया गया है। न्यायपालिका और कार्यपालिका को पृथक पृथक विभाजित किया गया है अनुच्छेद 50 के अंतर्गत। अनुच्छेद इक्यावन, विश्व शांति और सुरक्षा का प्रावधान अनुच्छेद इक्यावन में किया गया है। तो दोस्तों ये थे भारत के नीति निर्देशक तत्व अनुच्छेद 36 से लेकर इक्यावन तक, और भाग चार में वर्णन किया गया है इनका। अब देख लेते हैं अपन इन तीनों टॉपिक से रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो एग्जाम में पूछे गए हैं उनका संकलन किया है मैंने यहाँ पर। तो देखिए, भारत एक राज्य है, भारत एक है संघ राज्य, राज्यों का संघ, प्रांतों का संघ, एक राज्य इकाई। तो इसमें उत्तर होता है भारत राज्यों का एक संघ है, तो राइट आंसर होगा इसमें दो नंबर। किसी राज्य के नाम में परिवर्तन करने का अधिकार निम्नलिखित में से किसको प्राप्त है? पहला है ऑप्शन राष्ट्रपति को, संसद को, संबंधित राज्य के विधानमंडल को, संबंधित राज्य के राज्यपाल को। तो आंसर होगा इसमें दो नंबर संसद को यह अधिकार दिया गया है किसी भी राज्य के नाम में परिवर्तन करने या सीमा में परिवर्तन करने का अधिकार। नेक्स्ट है, अन्य रजवाड़ों के भारत में विलय के बाद भी किन तीन राज्यों में भारत में शामिल होना विलंबित किया? तो पहला देखिए इसमें जूनागढ़, मैसूर एवं जम्मू कश्मीर, जूनागढ़, हैदराबाद एवं जम्मू कश्मीर, उदयपुर, कपूरथला, जम्मू कश्मीर, हैदराबाद, उदयपुर और त्रावणकोर। तो इसमें आंसर होगा सेकंड नंबर जूनागढ़, हैदराबाद और जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में नागरिकता संबंधी प्रावधान किए गए हैं? अनुच्छेद एक से चार तक, अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक, अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक, अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक। तो राइट आंसर होता है इसमें दो नंबर अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक नागरिकता के प्रावधान किए गए हैं। आगे देखते हैं, भारतीय संविधान निम्नलिखित में से कौन सी नागरिकता प्रदान करता है? एकल नागरिकता, दोहरी नागरिकता, उपयुक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो आंसर होगा एकल नागरिकता।
किस अनुच्छेद के तहत संसद को नागरिकता के संबंध में कानून बनाने का अधिकार प्रदान किया गया है? पहला है अनुच्छेद पाँच के अंतर्गत, अनुच्छेद अनुच्छेद छः, अनुच्छेद दस और अनुच्छेद ग्यारह। तो राइट आंसर जो होगा इसमें अनुच्छेद ग्यारह। अनुच्छेद ग्यारह के अंतर्गत नागरिकता के संबंध में कानून बनाने का अधिकार प्रदान किया गया है। नेक्स्ट है, कितने वर्षों तक लगातार बाहर रहने पर नागरिकता समाप्त हो जाती है? तीन वर्ष तक, पाँच वर्ष तक, सात वर्ष तक, नौ वर्ष तक। तो राइट आंसर होगा इसमें सात वर्ष तक लगातार बाहर रहने पर नागरिकता समाप्त की जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान द्वारा प्रदत्त नागरिकता के संबंध में संसद में एक व्यापक नागरिकता अधिनियम कब बनाया गया? 1950 में, उन्नीस सौ बावन में, 1955 में, 1960 में। तो राइट आंसर होगा इसमें 1955 में। मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग में वर्णित है? भाग दो, भाग तीन, भाग चार, भाग पाँच। तो संविधान के भाग तीन में मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है, भाग चार में नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन किया गया है और भाग दो में नागरिकता के संबंधी प्रावधान किए गए हैं। नेक्स्ट देखते हैं अपन, भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों का वर्णन है संविधान के अनुच्छेद 12 से 35 तक, संविधान के अनुच्छेद 13 से 36 तक, संविधान के अनुच्छेद 15 से उनतालीस तक, संविधान के अनुच्छेद 16 से 40 तक। तो राइट आंसर इसमें फर्स्ट नंबर संविधान के अनुच्छेद 12 से 35 तक मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भारतीय संविधान के किस भाग को सर्वाधिक आलोकित वाद कहा? तो आंसर होगा इसमें भाग एक, भाग दो, भाग तीन, भाग चार। तो उन्होंने भाग चार जो भाग तीन जो कि मौलिक अधिकारों से संबंधित है को आलोकित वाद कहा। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान द्वारा भारतीय नागरिकों को कुल कितने मौलिक अधिकार प्रदान किए गए थे? पहला देखिए पाँच, छः, सात और आठ। तो राइट आंसर होगा इसमें सात, क्योंकि संविधान में मूल रूप से सात मौलिक अधिकार प्रदान किए गए थे और संपत्ति के कानूनी अधिकार को समाप्त कर दिया गया है, इसलिए वर्तमान में छह मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं। नेक्स्ट देखते हैं अपन क्वेश्चन, मौलिक अधिकारों का निलंबन कौन कर सकता है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, संसद, सर्वोच्च न्यायालय। तो राष्ट्रपति मौलिक अधिकारों का निलंबन कर सकता है, जो कि राष्ट्रपति के द्वारा आपातकाल घोषित होने पर मौलिक अधिकार स्वतः निलंबित हो जाते हैं। मूल अधिकारों पर आवश्यक प्रतिबंध लगाने का अधिकार किसको है? राष्ट्रपति को, संसद को, न्यायपालिका को, इनमें से कोई नहीं। तो आंसर होगा संसद को।
समानता का अधिकार भारतीय संविधान के किन पाँच अनुच्छेदों में दिया गया है? अनुच्छेद पाँच से नौ, अनुच्छेद नौ से तेरह, अनुच्छेद चौदह से अट्ठारह, अनुच्छेद सत्रह से इक्कीस। तो राइट आंसर होगा अनुच्छेद चौदह से अट्ठारह में समानता के मूल अधिकारों का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट है, विधि के सामने समानता का अधिकार नागरिक अधिकार है, आर्थिक अधिकार है, सामाजिक अधिकार है, राजनीतिक अधिकार है। तो राइट आंसर होगा नागरिक अधिकार। भारतीय संविधान की अस्पृश्यता उन्मूलन से संबंधित अनुच्छेद है अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद सोलह, अनुच्छेद सत्रह, अनुच्छेद अट्ठारह। तो उत्तर होगा अनुच्छेद सत्रह। बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट है, निम्नलिखित अनुच्छेदों में कौन भिन्न वर्ग में आता है? अनुच्छेद चौदह, अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद सोलह, अनुच्छेद उन्नीस। तो आंसर होगा इसमें अनुच्छेद उन्नीस, क्योंकि अनुच्छेद चौदह, पंद्रह और सोलह समानता के मूल अधिकार के अंतर्गत आते हैं, जबकि अनुच्छेद उन्नीस स्वतंत्रता के मूल अधिकार के अंतर्गत आते हैं, इसलिए अनुच्छेद उन्नीस भिन्न है। भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है? अनुच्छेद उन्नीस, दूसरा अनुच्छेद बीस, अनुच्छेद इक्कीस, अनुच्छेद बाईस। तो मैंने पहले ही बताया था आपको अनुच्छेद उन्नीस विचार अभिव्यक्ति या भाषण या प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है। तो राइट आंसर होगा इसमें फर्स्ट। निम्नलिखित में से कौन मौलिक अधिकार नहीं है? बोलने का अधिकार, व्यवसाय का अधिकार, हड़ताल पर जाने का अधिकार, धर्म का अधिकार। तो राइट आंसर होगा इसमें हड़ताल पर जाने का अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है, बाकी सभी मौलिक अधिकार है। संविधान के किन अनुच्छेदों में शोषण के विरुद्ध अधिकार वर्णित है? अनुच्छेद चौदह से अट्ठारह, अनुच्छेद उन्नीस से बाईस, अनुच्छेद तेईस से चौबीस, अनुच्छेद पच्चीस से तीस। तो राइट आंसर इसमें शोषण के विरुद्ध अधिकार अनुच्छेद तेईस और चौबीस। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संवैधानिक उपचारों का अधिकार किया गया है, दिया गया है? पहला देखिए अनुच्छेद तेईस, अनुच्छेद इकतीस, अनुच्छेद बत्तीस, अनुच्छेद पैंतीस। तो अनुच्छेद बत्तीस इसमें राइट आंसर है, जो कि संवैधानिक उपचारों के अधिकार से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए निम्नलिखित में से कौन से रिट याचिका दायर की जा सकती है? मेंडमस, कोवारंटो, हेबियस कॉर्पस और सर्शियरेरी। तो राइट आंसर होगा इसमें हेबियस कॉर्पस, जिसको हिंदी में बंदी प्रत्यक्षीकरण कहा जाता है, बंदी प्रत्यक्षीकरण। राइट आंसर होगा इसमें हेबियस कॉर्पस, जिसको बंदी प्रत्यक्षीकरण कहा जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस याचिका का शाब्दिक अर्थ होता है हम आदेश देते हैं? बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, अधिकार पृच्छा, उत्प्रेषण। तो आंसर होता है इसमें परमादेश।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस याचिका के अधीन किसी कर्मचारी को ऐसी कार्यवाही करने से रोका जाता है जिसके लिए सरकारी तौर पर वह हकदार नहीं है? तो परमादेश, अधिकार पृच्छा, उत्प्रेषण और बंदी प्रत्यक्षीकरण। उत्तर होगा अधिकार पृच्छा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपत्ति के मौलिक अधिकार को कब समाप्त किया गया? 1978 के संविधान के चौवालीसवें संशोधन द्वारा, उन्नीस सौ बयासी के संविधान संशोधन के सोलहवें संशोधन द्वारा, उन्नीस सौ तिहत्तर में संविधान के इकतीसवें संशोधन द्वारा, इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर होगा फ़र्स्ट नंबर 1978 में संविधान के चौवालीसवें संशोधन द्वारा। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में राज्यों के नीति निर्देशक तत्व ग्रहण किए गए हैं ब्रिटेन से, आयरलैंड से, पूर्व सोवियत संघ से, फ्रांस से। राइट आंसर है इसमें आयरलैंड से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख भारतीय संविधान के किस भाग में किया गया है? भाग दो, भाग तीन, भाग चार और भाग पाँच। तो राइट आंसर होगा इसमें भाग चार में नीति निर्देशक तत्वों के प्रावधान किए गए हैं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया है? अनुच्छेद पैंतीस से छियालीस, अनुच्छेद चौंतीस से अड़तालीस, अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन, अनुच्छेद चौंतीस से बावन। तो राइट आंसर होगा इसमें अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन। संविधान का वह कौन सा भाग है जो संविधान के निर्माताओं के मस्तिष्क और उद्देश्य को प्रतिबिंबित प्रतिबिंबित करता है? मूल अधिकार, संविधान की प्रस्तावना, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, भारतीय नागरिकता। तो इसमें आंसर होगा थर्ड नंबर, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में निम्नलिखित में से किन किन प्रकार के सिद्धांत अंतर्निहित है? आर्थिक सिद्धांत, सामाजिक सिद्धांत, प्रशासनिक सिद्धांत, उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर है इसमें उपयुक्त सभी। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में राज्यों के नीति निर्देशक सिद्धांतों को शामिल करने के पीछे मुख्य उद्देश्य क्या था? लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना, धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना करना, सरकार के निरंकुश कार्यों पर नियंत्रण रखना, नागरिकों के विकास के लिए सर्वोत्तम अवसर प्रदान करना, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर होगा इसमें कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना, फ़र्स्ट नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अंग समाजवादी व्यवस्था स्थापित करने की प्रेरणा देता है? मूल अधिकार, मूल कर्तव्य, नीति निर्देशक तत्व, नागरिकता। तो उत्तर होगा इसमें नीति निर्देशक तत्व। नीति निर्देशक सिद्धांत है वाद योग्य, वाद योग्य नहीं, मौलिक अधिकार, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आंसर होगा इसमें वाद योग्य नहीं, क्योंकि नीति निर्देशक तत्वां तत्वों के हनन पर न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती, इसलिए वाद योग्य नहीं है।
नेक्स्ट है, निम्नांकित में से कौन सा राज्य नीति का नीति निर्देशक सिद्धांत नहीं है? अंतर्राष्ट्रीय शांति को प्रोत्साहन, चौदह वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा प्रदान करना, गोद निषेध और निजी संपत्ति की समाप्ति। तो राइट आंसर होगा इसमें फोर नंबर, निजी संपत्ति की समाप्ति। नेक्स्ट है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के अनुसार किस आयु तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा देने की आशा की जाती है? चौदह वर्ष तक, पंद्रह वर्ष तक, सोलह वर्ष तक, अठारह वर्ष तक। तो उत्तर होगा चौदह वर्ष तक। देखिए दोस्तों, शिक्षा से संबंधित जो मूल अधिकार है वो अनुच्छेद 21 ए में दिया गया है, जबकि मूल कर्तव्य भी है। शिक्षा से संबंधित छः से चौदह वर्ष के बच्चों के निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद उनतालीस, अनुच्छेद उनतालीस ए, अनुच्छेद चालीस, अनुच्छेद चौवालीस। तो राइट आंसर होगा अनुच्छेद उनतालीस ए। भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद रा-, राज्य सरकारों को ग्राम पंचायतों को संगठित करने का निर्देश देता है? अनुच्छेद बत्तीस, अनुच्छेद चालीस, अनुच्छेद अड़तालीस, अनुच्छेद इक्यावन। तो राइट आंसर है इसमें अनुच्छेद चालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक्करण का उल्लेख किया गया है? देखिए अनुच्छेद पैंतालीस, अनुच्छेद छियालीस, अनुच्छेद अट्ठावन, अनुच्छेद पचास। तो राइट आंसर होगा अनुच्छेद पचास में न्यायपालिका और कार्यपालिका का पृथक्करण का उल्लेख मिलता है। तो दोस्तों ये थे अपने संविधान के कुछ मुख्य प्रावधान, मूल अधिकार और नीति निर्देशक तत्वों से संबंधित जितने भी फैक्ट्स और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे वो मैंने करवाए हैं आप लोगों को। तो थैंक यू सो मच दोस्तों।